Everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your love life with your spouse. तो आपके love LIFE जो है वो spouse के साथ किस तरीके की होगी। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव और 18 प्लस reading है। अगर आप 18 प्लस नहीं हैं तो आप इस reading को ना देखें। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें, जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। का कार्ड आया, ओके। तो यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा आप लोग एक तरीके से डोमिनेंट रहोगे एक दूसरे पे, टर्न बाय टर्न। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है कि आप लोग टर्न बाय टर्न जो है वो एक दूसरे पे डोमिनेट करोगे। अभी मैं कुछ और कार्ड्स भी निकालती हूँ। यहाँ पे लियो एनर्जी और लीब्रा एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होगी, मैं फील कर पा रही हूँ यहाँ पे। और नेक्स्ट है आपके लिए हम्म, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे, नेक्स्ट कार्ड है। तो पब्लिकली भी जो है आप दोनों को एक पावर कपल की तरीके से देखा जाएगा। आप लोगों के जो लाइफ है या लाइफस्टाइल है उससे समझ आ जाएगा लोगों को कि आप लोग इंटीमेटली भी और फिजिकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन भी महसूस करते हो और बहुत ज़्यादा एक दूसरे के पास हो। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो आप दोनों को ही एक आइडल हस्बैंड एंड वाइफ की तरीके से या पार्टनर्स की तरीके से देखेंगे और आपको इमिटेट करने की कोशिश करेंगे, आपकी एक तरीके से नकल करने की भी कोशिश करेंगे। हालाँकि आप लोगों की जो पर्सनल चीज़ें हैं वो तो बाहर नहीं आएँगी, लेकिन लोगों को ऐसा फील होगा कि आप लोग जो है वो बहुत ही अच्छा एक टाइम स्पेंड कर पाते हो एक दूसरे के साथ। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सन का कार्ड है, लियो एनर्जी है यहाँ पर। तो बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है आप लोग दोनों के बीच में। मॉर्निंग जो है वो लव मेकिंग ज़्यादा सेशन होंगे। हो सकता है एक इंसान की जो है जॉब या बिजनेस जो भी हो वो इस तरीके का हो कि टाइम जो है वो देर रात में उतना ना मिल पाता हो, तो इस वजह से जो है मॉर्निंग लव मेकिंग या आफ्टरनून में जो है वो इस तरीके की बॉन्डिंग क्रिएट होगी आप लोगों की। हालाँकि उस समय कोई भी घर पे नहीं होगा, लेकिन आप दोनों ही इस चीज़ को महसूस कर पाओगे। यहाँ पे किसिंग बहुत ज़्यादा है और डीपली किसिंग है। मैंने पहले भी यहाँ पे कहा कि आप दोनों ही टर्न बाय टर्न डोमिनेंट होंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ नहीं है कि कोई एक इंसान जो है या एक जेंडर जो है वो सबमिसिव है। यहाँ पे जिसकी जो इच्छा है वो वहाँ पे हो रही है और आप दोनों ही इस चीज़ को महसूस कर पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे the fool का कार्ड आया। फूल जो है एक्वेरियस एनर्जी को दिखाता है, तो बहुत अच्छी बिगनिंग जो है आपकी रहेगी और आपकी love LIFE जो है वो बहुत ज़्यादा एक इंटेंसली पैशनेट रहेगी, ठीक है। तो अब गलत शब्द तो यहाँ पे यूज़ नहीं करे जा सकते, तो उसी तरीके की एनर्जी यहाँ पर रहेगी कि आप लोग फील कर पाओगे न्यू चीज़ों को फील करना या न्यू चीज़ों को एक्सपेरिमेंट करना, न्यू पोजीशंस को जो है वो यूज़ करना, टॉयज़ को यूज़ करना, या फिर जो भी आपकी इच्छाएँ हों उस तरीके से क्यूटनेस जो है वो बिखेरना अपने रिलेशनशिप में। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स आया है। एट ऑफ वॉन्ड्स जो है वो क्विक एनर्जी को भी दिखाता है, कम्युनिकेशन स्किल्स को भी दिखाता है और बहुत ज़्यादा जो है आप दोनों में ही एक क्विकली तरीके से इस तरीके की जो बॉन्डिंग है वो क्रिएट हो जाएगी। तो आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा sensual एनर्जी होगी आप दोनों की, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्शन होगी और एक दूसरे को अच्छी तरीके से एक्सेप्ट भी कर लेते होगे। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स भी आया है। तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, जिस तरीके का इंसान आपको पसंद है, चाहे उसके बाल छोटे हों या बड़े हों, सबकी प्रेफरेंसेस अलग-अलग होती हैं। क्यूट लुकिंग या चॉकलेटी जो है वो इंसान आपको अच्छा लगता है, या फिर आपको एक मैस्कुलिन एनर्जी बहुत ज़्यादा पसंद है, या आपको एक फेमिनिन एनर्जी बहुत ज़्यादा पसंद है, या कर्वेशियस वुमेन या मैन पसंद है, तो उस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। तो जिस तरीके की अपने आपकी प्रेफरेंसेस हैं वो जो है आपको यहाँ पे मिल रही है। आप दोनों का अट्रैक्शन जो है आप दोनों की चेस्ट एरिया और बट्स एरिया पे बहुत ज़्यादा होगा। तो हो सकता है यहाँ पे वुमेन जो है आपके बट एरिया को एक तरीके से स्क्वीज़ करने की भी कोशिश करें। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे वुमेन के desires नहीं है, वुमेन के भी desires हैं यहाँ पर, और आप दोनों एक दूसरे को फुलफिल कर पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आ रहा है चेरियट का कार्ड आया। तो यहाँ पे जो है अगर आप दोनों में थोड़ी नोकझोंक भी हो जाती है तो भी जो है आप लोग इस तरीके से आओगे, वो जो है आपके कान में विस्पर करेंगे या एक आर्टिस्टिक या क्रिएटिव तरीके से आपको मनाने की कोशिश करेंगे। और जब भी इस तरीके की चीज़ होगी तो या तो आप बाथ टब में या बाथरूम में कुछ इस तरीके की चीज़ों में आना चाहोगे जिससे आप लोग अपना गुस्सा जो है वो भूल जाओ, या फिर जो है यहाँ पर मेकअप सेक्स की भी सिचुएशन है यहाँ पर। उनको जो है वो बहुत ज़्यादा इस तरीके से पसंद होगा कि आपके जो अपर बॉडी पार्ट्स हैं या जो भी आ, सभी में होते हैं, तो वो चीज़ जो है उसको स्क्वीज़ करने की इच्छा है। तो ऐसी इच्छाएँ हैं यहाँ पर, मेल फीमेल दोनों के लिए हो सकती हैं या जिस भी पार्टनर के लिए आप देख रहे हो, तो यहाँ पे स्क्वीजिंग एनर्जी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। यहाँ पर आ रहा है <clears throat> टावर कार्ड आया, तो स्कॉर्पियो एनर्जी इंटेंसली पैशनेट एनर्जी है। टावर कार्ड जो है वो अनएक्सपेक्टेड तरीके से भी दिखाता है, तो अनएक्सपेक्टेडली भी जो है आप लोग एक दूसरे के साथ इस तरीके से आ जाओगे जो आपने कहीं सोचा नहीं होगा कि यहाँ पे आप लोग इस तरीके की सिचुएशन में आना चाहोगे, वहाँ पे भी जो है ये चीज़ होगी। और आपके मल्टीपल राउंड्स होंगे जिसमें आप दोनों ही सेटिस्फाई हो पाओगे और खुशी भी महसूस करोगे, हंसोगे भी, शर्माओगे भी और उस चीज़ को महसूस भी करोगे। नेक्स्ट आ रहा हाई प्रीस्टेस। समाज में जो है वो बहुत ज़्यादा आप दोनों की रिस्पेक्ट रहेगी और एक मिस्टीरियस आपकी जो है स्माइल की तरफ जो है वो एक कह सकते हैं आपकी पर्सनल लाइफ रहेगी। तो कडलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से रहेगी। आप दोनों ही एक दूसरे के स्टमक पे जो है वो सिर रख के जो है वो बातें करना या फिर जो है वहाँ पे बाइट्स देना या जो एक मार्क्स दे देना, इस तरीके की भी यहाँ पे एनर्जी रहेगी। हालाँकि आप ऐसी जगह पे बाइट नहीं दोगे जो लोगों को दिखे, बट वहाँ पे ऐसी चीज़ है कि मार्क्स देना एक दूसरे को पसंद करोगे और एक दूसरे से ये बुलवाओगे एक sensual तरीके से या वॉइस की तरीके से कि आप दोनों जो है एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हो और आप दोनों के किस तरीके के desires हैं, तो उस चीज़ को आप दोनों ही बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो। ये पर्सन जो है वो आपके हाथ पैर को बांध कर कोई गलत तरीके से नहीं, आपकी कंसेंट को लेकर जो है वो काफ़ी देर तक आपको ऐसे ही देखना चाहेंगे और आप भी जो है उसी तरीके से देखना चाहोगे। तो यहाँ पे जो एक सेंसरी चीज़ें हैं या सेंसेस हैं, जैसे फाइव सेंसेस होती हैं कि आईज, टच देखना या टच करना या फिर लिक करना, उस तरीके की चीज़ों को, सेंसेस को जो है वो यूज़ करके आप एक दूसरे को प्लेजरेबल मूवमेंट फील करवाओगे और वो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इंटेंस रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके की आपकी लाइफ रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर आपके लिए वो जो है आपको एक गाउन में देखना चाहते हैं या इस तरीके का एक शीयर या क्लासी गाउन में देखना चाहते हैं। एस ऑफ कप्स भी आया है, तो love जो है वो यहाँ पे है, अनकंडीशनल love है, लेकिन एक शीयर या जैसे मैंने कहा गाउन में देखना चाहते हैं तो उनको पसंद होगा कि ये वाला गाउन जो है वो आप पे अच्छा लगता है, या जो भी पर्टिकुलर कलर हो या प्रिंट हो तो वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होगा। आपकी छोटी-छोटी बातें या नोटिस जो है वो करेंगे कि आपके ऊपर कौन से इयररिंग्स अच्छे लगते हैं, आपको किस तरीके से टचेस पसंद है या किस तरीके की जो है किसेस पसंद है, तो वो आपको जो पसंद है उसी तरीके से जो है वो करना चाहेंगे। और यहाँ पे आप दोनों के जो पर्सनल लाइफ है वो बहुत अच्छी रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स है, तो आप दोनों ही इंजॉय कर पाओगे, एक सेलिब्रेशन कर पाओगे, एक फ्रेंडशिप के तरीके से भी और एक पार्टनर्स की तरीके से भी। यहाँ पर आप दोनों ही खुशी महसूस कर पाओगे और एक्साइटमेंट जो है वो हमेशा रहेगी आप दोनों के बीच में, चाहे कोई भी जो है वो उम्र आपकी हो जाए। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स ये आपके लिए क्या आ रहा है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी यही चीज़ दिखा रहा है कि आपके जो लंबे बाल हैं, खासकर वुमेन रखती हैं और मेल भी जो है उनके थोड़े एवरेज लेंथ से ज़्यादा होंगे, घने बाल उनको पसंद होंगे, जेल लगाना या परफ्यूम लगाना इस तरीके की चीज़ें पसंद होंगी। और वो जो है आप दोनों ही एक दूसरे को, अब मैं कैसे कहूँ अच्छे वे में, कि एक तरीके से एक दूसरे की तरफ आकर्षित करने की इच्छा रखोगे और आकर्षित होगे भी, और उस मोमेंट को बहुत अच्छी तरीके से एक दूसरे के साथ स्पेंड करोगे जिसमें कोई जजमेंट नहीं है। तो यहाँ पे दोनों ही जेंडर में कोई जजमेंट नहीं है। जो भी इच्छाएँ हैं आपकी, थोड़ी सी जो है उस तरीके की भी इच्छाएँ हो सकती है, तो वो चीज़ भी जो है वो यहाँ पर उनको पसंद होंगी। तो यहाँ पे मसाज थेरेपी भी है आप दोनों के बीच में, और आपको जब भी टाइम मिलेगा तो आप लोग एक दूसरे को कंफर्ट लेवल भी इस तरीके का देना चाहोगे जिससे मसाजिंग आप दोनों की हो पाए। तो ऐसी एनर्जी है आपकी और आप लोग बहुत अच्छी तरीके से इस मैरिड लाइफ को या जो कपल की लाइफ होती है उस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से निभा पाओगे। और लास्ट में आ रहा है आपके लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है, मैं यहाँ पर रख देती हूँ। तो किंग ऑफ पेंटिकल्स जो है stable secure relationship, wealth wise relationship, हर तरीके से जो आपको सिक्योरिटी यहाँ पे मिल रही है। तो आपको कोई मतलब दिक्कत नहीं है कि आपकी कोई जजमेंट होगी या आपको कोई जज करेगा या आपकी ऐसी इच्छा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। विस्परिंग होगी आप लोगों के बीच में और एक बहुत ही अच्छा टाइम लोग आप दोनों ही स्पेंड कर पाओगे एक दूसरे के साथ। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या एक्शंस रहेंगे या क्या मैसेजेस आपके लिए आ रहा है इसमें। Insane passion makes me hard for you, you must know that I love you. Next आ रहा है you are like a Visa card everywhere I wanna be. Next आ रहा है you fill my love tank. Next आ रहा है I love your cute butt. और नेक्स्ट है आपके लिए I know your weak spots, तो उनको ये सब पता होगा और आपको भी ये सब पता होगा। तो यहाँ पे इक्वल बैलेंस्ड रिलेशनशिप है और जैसे मैंने पहले भी कहा था कि टर्न बाय टर्न जो है वो आप लोग डोमिनेट एक दूसरे को करोगे। नेक्स्ट आ रहा है I love to distract you from work. Next आ रहा है I fantasize about you shaving my face when you are N A K E D. Next आ रहा है I was thinking about you in shower this morning. Next आ रहा है lotus position, arousing you arouses me. Next आ रहा है I am N A K A D in bed waiting for you. Next आ रहा है let me test you. Next है यहाँ पर S E X swing, I love it when you call me a good girl और a boy cause we both know I am not. Next आ रहा है chairman, you like whipped cream chocolate sauce, वो आपसे पूछ सकते हैं ये चीज़ें। और नेक्स्ट आ रहा है I want you in so many ways that I can't even put in to words. और नेक्स्ट आ रहा है कैंडी प्लेजर टाइम। और लास्ट है आपके लिए स्पूनिंग। तो इस तरीके के भी उनके थॉट्स रहेंगे, इस तरीके की पोजीशंस भी आपके लिए रहेंगी। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे डॉग है तो यहाँ पे लॉयल्टी आ रही है और हो सकता है आपको वो पेट भी जो है वो गिफ्ट करें। नेक्स्ट आ रहा है थर्ड आई चक्र आया है, तो थर्ड आई चक्र जो है इंट्यूशन को भी दिखाता है, तो आप लोग इंट्यूटिवली और स्पिरिचुअली भी जो है एक दूसरे से कनेक्ट कर पाओगे। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे क्रेन आया है, तो क्रेन जो है वो पाइसिस एनर्जी को दिखाता है। आप दोनों के बीच में इंट्यूशन या इमोशंस का बहुत ज़्यादा एक अच्छा बैलेंस भी रहेगा और आप दोनों में एक जो बॉन्डिंग है वो भी इमोशनल होगी, तो इमोशनल इंटीमेसी भी यहाँ पर है। तो चलिए देख लेते हैं कुछ लव सॉन्ग आपके लिए।
पहला आ रहा है I make love to you Boyz II Men का। नेक्स्ट आ रहा है बॉडी पार्ट सियारा का, इसके आप लिरिक्स देख सकते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है I can tell five O four boys का। तो इस तरीके के गाने या feelings वो आपके लिए फील करते हैं और इसके लिरिक्स आप देख सकते हैं। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.